नमस्कार साथियों, JHARKHAND FIGHTERS में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम JPSC PAPER -2 का Practice Set 3 लेकर आए हैं। इससे पहले हम लोग पेपर 2 का Practice Set 1 और 2 हम लोग पढ़ चुके हैं और पेपर 1 का Practice Set 1, 2, 3 पढ़ चुके हैं। तो आज हम लोग पेपर 2 का Practice Set 3 पढ़ेंगे। तो हमारे चैनल में जो भी नए लोग होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और सेशन को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल है JHARKHAND FIGHTERS, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप पीडीएफ ले सकते हैं हमारे चैनल से जुड़कर। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, होता है कि मुंडा की शासन व्यवस्था में कई गांवों लगभग 12 से 20 को मिलाकर एक संगठन बनता है जिसे किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, पढ़ा। किस नाम से जाना जाता है? लगभग 12 से 20 को गांव को मिलाकर संगठन बनता है, उसे हम लोग पढ़ा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रांची जिले का मुड़मा मेला किस पंचायत का प्रभावी होने का सबसे बड़ा उदाहरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, पढ़ा पंचायत। क्या हो जाएगा? पढ़ा पंचायत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता मानकी मुंडा शासन व्यवस्था में निम्न में से कौन गांव का सामाजिक तथा धार्मिक पर्व त्योहारों में पूजा पाठ करता है, साथ ही धार्मिक अपराध के आरोपित व्यक्ति का दंड तय करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, दिवरी। क्या हो जाएगा? दिवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है कि मांझी परगना शासन व्यवस्था में निम्न में से किस एक को छोड़कर बाकी सभी पदाधिकारियों को गांव की ओर से जमीन मिली रहती है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी। क्या हो जाएगा? भगदो प्रजा। क्या कहते हैं? भगदो प्रजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तय कि डोकलो सोहर शासन व्यवस्था में गांव के झगड़े झंझट को सुलझाने के लिए गांव में सभा बुलाई जाती है, जिसकी सभापतित्व कौन करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कौन करता है? महतो करता है। इसका आंसर हो जाएगा option A, Mahato. Next question है, तय कि नागवंशी शासन व्यवस्था में भूमि स्वामित्व के बारे में निम्न कथनों में कौन सा कथन सत्य है? तो नागवंशी शासन व्यवस्था में भूमि स्वामित्व के बारे में निम्न कथनों में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, भूमि का सामूहिक स्वामित्व था। क्या था? भूमि का सामूहिक स्वामित्व था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता राज्य की भूगर्भिक संरचना में सबसे प्राचीनतम चट्टान निम्न में से कौन है? तो है कि राज्य की भूगर्भिक संरचना में सबसे प्राचीनतम चट्टान कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए आर्कियन ग्रेनाइट नीस एवं धारवाड़ की चट्टान है, जो क्या है? प्राचीनतम चट्टान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो झारखंड राज्य की भूगर्भिक संरचना में सबसे नवीनतम चट्टान कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी जलोढ़ निक्षेप से बनी चट्टान है। ये क्या है? सबसे नवीनतम चट्टान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न नदियों में किस नदी का उपनाम रामायण भी है? होता है रामायण किस नदी का उपनाम है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी सकरी नदी। कौन सा नदी? सकरी नदी का नाम उपनाम क्या है? रामायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिश्चियन स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन के संस्थापक निम्नलिखित में किस मिशन से संबंधित थे? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो कि क्या है? Anglican mission. क्या है? Anglican mission. नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन को रांची आने पर किस संस्था ने अपना ज्ञापन सौंपा था? साइमन कमीशन को रांची आने पर किस संस्था ने अपना ज्ञापन सौंपा था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी छोटा नागपुर उन्नति समाज। किसने सौंपा था? छोटा नागपुर उन्नति समाज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोक्ता विद्रोह का आरंभ सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में किसके नेतृत्व में हुआ था? तो भोक्ता विद्रोह का आरंभ सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में किसके नेतृत्व में हुआ था दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जयनाथ सिंह। किसके नेतृत्व में? जयनाथ सिंह के नेतृत्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो झारखंड का किस जनजातीय विद्रोह का परिणाम था कि 1834 में दक्षिण पश्चिमी सीमांत एजेंसी नाम से एक प्रशासनिक इकाई का गठन किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? कोल विद्रोह। कौन सा था? कोल विद्रोह। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। सुसुम पानी गर्म जलकुंड मोर नदी के तट पर स्थित है। बी है सूरजकुंड हजारीबाग में स्थित भारत का सर्वाधिक गर्म जलकुंड है। सी है हरहद हजारीबाग में स्थित है। डी हुटार गर्म जलकुंड पलामू जिला में स्थित है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, इनमें से सभी क्या है? सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो झारखंड में दोस्तों छह प्रकार की मिट्टियां पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में कितने किस्म का लाह उत्पादन किया जाता है? तो झारखंड में कितने किस्म का लाह उत्पादन उत्पाद किया लाह उत्पादन किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन हो जाएगा इसका सी, कितने तरह का? चार तरह का। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो कि झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसकी स्थापना 1932 में हुआ था। यह लातेहार जिला में तीन सौ सैंतीस पॉइंट छः सात वर्ग किलोमीटर में फैला है। यहाँ पहली बार विश्व में शेर की गणना भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई। इस राष्ट्रीय उद्यान में हाथी, बाघ, शेर, तेंदुआ, जंगली सुअर आदि अनेक प्राणी देखे जा सकते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल डी। विचार करने बोला था इसका आंसर हो जाएगा कि इस राष्ट्रीय उद्यान में हाथी, बाघ, शेर, तेंदुआ, जंगली सुअर आदि अनेक प्राणी देखे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो कि बेतला नेशनल पार्क किस पशु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो बेतला नेशनल पार्क किस पशु के लिए संरक्षित संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये बाघ के लिए। किसके लिए? बाघ के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो कि झारखंड में किस अभयारण्य में हाथी परियोजना की शुरुआत की गई? हाथी परियोजना की शुरुआत कब की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा दलमा अभयारण्य में। कहाँ पे? दलमा अभयारण्य, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो कि तेनुघाट पक्षी विहार झारखंड के किस जिले में स्थित है? तेनुघाट पक्षी विहार झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा बोकारो, ऑप्शन ए बोकारो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है इन कथनों में कौन सा कथन असत्य है? कौन सा कथन असत्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों इनमें से कोई नहीं। ये जितने हैं ए बी सी सारे सही है, इनमें से इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो झारखंड में संथाल जनजाति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बोलता है कि कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो यह भारत की तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है, ये भी सही है। इनका जमाव संथाल परगना क्षेत्र में सर्वाधिक है, ये भी ठीक सही है। संथाल परगना का नाम अंग्रेजों ने संथालों की बहुलता को देखते हुए संथाल परगना रखा है, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का एकमात्र नकदी फसल कैश क्रॉप निम्न में से कौन सा है? नकदी फसल के बारे में पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गन्ना। कौन सा है? गन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो नीचे दिए गए सिंचाई परियोजना एवं उसमें संबंधित जिलों को सही मिलान कीजिए। देखिए भैरवा जलाशय परियोजना ये कहाँ पे है? भैरवा जलाशय परियोजना दोस्तों हजारीबाग। कहाँ पे होगा? हजारीबाग। उसके बाद आपका हो गया रामरेखा जलाशय परियोजना। रामरेखा जलाशय परियोजना आपका हो जाएगा गुमला। उसके बाद आपका है रामरेखा जलाशय गुमला हो गया, भैरवा हजारीबाग। और नकटी जलाशय परियोजना कहाँ हो जाएगा? नकटी हो जाएगा आपका सिंहभूम। कहाँ हो जाएगा? सिंहभूम। और सतपोटका हो जाएगा, ये भी आपका सिंहभूम हो जाएगा। इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचेत जल विद्युत केंद्र की स्थापना कब की गई? तो पंचेत जल विद्युत केंद्र की स्थापना कब की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाईबासा से बरजा मुंडा, गोवा से गो, गोवा से लिमटू एवं बड़ा जामदा से नोवामुंडी उपरोक्त धात्विक खनिज किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option B manganese. Next question है, भारत का प्रथम एवं सबसे बड़ा लौह एवं इस्पात कारखाना की स्थापना कब की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी 1907 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम तांबा उद्योग 1924 ईस्वी में झारखंड के किस स्थान पर लगाया गया है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी घाटशिला, जो कि कहाँ पे है? सिंहभूम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का एल्यूमिनियम उद्योग विद्युत की आपूर्ति न होने के कारण बॉक्साइट से मध्यवर्ती उत्पाद एल्यूमिना, एलुमिना ही बना पाता है। ये एलुमिना निम्न में से किस स्थान पर अंतिम उत्पाद के लिए भेजा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी इनमें से सभी, बेलूर, अलपुरम, अलवाय या लेई, तीनों जगह पे भेजा जाता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता रांची के किस स्थान पर हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन की स्थापना की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, हटिया में। कहाँ पे? हटिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी निम्न में से कौन सा है? तो एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी कौन सी है दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, करगली। क्या हो जाएगा? करगली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में किस स्थान पर तसर अनुसंधान केंद्र अवस्थित है? तो झारखंड में किस स्थान पर तसर अनुसंधान केंद्र अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बत्तीस, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नगड़ी, जो कहाँ पे है? रांची में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटा नागपुर भूधृति अधिनियम अठारह सौ उनहत्तर के द्वारा उन शक्तियों का प्रयोग कौन करेगा जो कलेक्टर को भूराजस्व की बंदोबस्ती करने की शक्ति देता है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, विशिष्ट कमिश्नर। क्या हो जाएगा? विशिष्ट कमिश्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काश्तकारों के वर्ग का उपबंध किस धारा के अंतर्गत किया गया है? तो काश्तकारों के वर्ग का उपबंध किस धारा के अंतर्गत किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, धारा चार। कौन सा हो जाएगा? धारा चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो तो किसी अधिभोग जोत के लगान की वृद्धि के लिए उपायुक्त के पास दिए गए प्रत्येक आवेदन में विनिर्दिष्ट होगा। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा। जोत गठित करने वाले भूखंडों के क्षेत्र, स्थिति, स्थानीय नाम, विशेषता और सीमा के विषय में विशिष्टियाँ, ये भी होगा। और बी है भूमि में तत्समान वर्गों के लिए ग्राम में सामान्यतः विद्यमान दरें, वे दरें जिनका आवेदक दावा करना चाहता हो। तो इस तरह पहला, दूसरा, तीसरा तीनों इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि विरुद्ध विधि विरुद्ध बेदखल किए गए काश्त काश्तकार को कब्जे में प्रतिस्थापित करने की शक्ति है किसके पास है दोस्तों? उपायुक्त को। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन बी, उपायुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो झारखंड औद्योगिक नीति 2001 के अनुसार एक भूमि बैंक स्थापित करने का प्रस्ताव है ताकि भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया को सरल बनाया जा सके। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, राज्य स्तरीय।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2016 को 1 अप्रैल 2016 से लागू किया गया और अगले कितने वर्षों तक लागू रहेगी? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, 5 वर्ष तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक पुनर्वास एवं पुनर्स्थापन नीति का उद्देश्य नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, लघु एवं कुटीर उद्योगों में निर्मित उत्पादों हेतु उचित बाजार की व्यवस्था करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताकि प्रत्यार्पण एवं पुनर्वास नीति 2009 के तहत किसी प्रत्यार्पण करने वाले उग्रवादी को निम्न में से क्या सुविधाएं प्रदान किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पुनर्वास अनुदान के रूप में दो लाख पचास हजार रुपये, तीन हजार रुपये प्रति माह की वृद्धि पर एक वर्ष तक व्यावसायिक प्रशिक्षण, गृह निर्माण हेतु अधिकतम पचास हजार की राशि, और दूसरा उग्रवाद एवं उसके परिवार को निःशुल्क चिकित्सा, उग्रवादी को तथा उसके पुत्र पुत्रियों को मैट्रिक तक निःशुल्क शिक्षा, ये दोनों दिया जाता है। ऑप्शन सी हो जाएगा उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड की स्थानीय नीति बनाने के समय स्थानीय भूमिहीनों के मामले भी उठे थे, उनकी पहचान के लिए क्या उपाय किया गया? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, उसकी पहचान संबंधित ग्राम सभा द्वारा की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है कि पैंसठ वर्ष से अधिक उम्र वाले बीपीएल परिवार के लिए इस नियम में क्या व्यवस्था की है? तो इस नियम में क्या व्यवस्था किया दोस्तों? दस किलो चावल मुफ्त, पचास पैसे किरोसिन तेल देना, ये दोनों किया है। ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का निम्न में से कौन सा मंदिर की प्रसिद्ध प्रसिद्धि एक सिद्धा सिद्ध तंत्र पीठ के रूप में है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, उग्र तारा मंदिर। कौन सा है? उग्र तारा मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जादव पटिया का अर्थ निम्न में से क्या है? तो है कि जादव पटिया का अर्थ क्या है, क्या होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, चित्रकार द्वारा कपड़ा या कागज के छोटे-छोटे टुकड़ों को जोड़कर बनाया जाने वाला चित्रकारी को हम लोग क्या कहेंगे? जादव पटिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उरांव जनजातियों द्वारा पूजा स्थल पर कर्मा के वृक्ष की कितनी डालियां गाड़ कर पूजा की जाती है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, 3 डालियां को गाड़ कर पूजा की जाती है। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है तो कि मदन भेरी वाद्य के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? मदन भेरी वाद्य यंत्र के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, यह एक सहायक वाद्य यंत्र है। क्या है? यह एक सहायक वाद्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है कि अनंत सहाय अखौरी के नाटक ग्रह के फेर को झारखंड के हिंदी साहित्य का पहला नाटक माना जाता है। यह नाटक कब प्रकाशित हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, कब प्रकाशित हुआ था? तो 1913 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष संथाली भाषा के साहित्यकार को पहली बार साहित्य अकादमी पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, 2005 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संथाली भाषा की दूसरी उपन्यास मुहिला चेचेत दाई के उपन्यासकार कौन है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, ननकू सोरेन। कौन है? ननकू सोरेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंडा भाषा अपने आप में एक पूर्ण भाषा है, यह कथन किसका है? तो मुंडा भाषा अपने आप में एक पूर्ण भाषा है, यह कथन किसने कहा था? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, इनमें से सभी, राधा कृष्णन ने और जगदीश त्रिगुनायत और मन मसीह मुंडू, ये तीनों ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हो भाषा की नाट्य पुस्तक पोम्पो, क्या है? हो भाषा की नाट्य पुस्तक पोम्पो साहर होरा के लेखक कौन है? इसका लेखक कौन है दोस्तों? इसका लेखक है लोको बोदरा। कौन है? लोको बोदरा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस चर्च को चर्च ऑफ नॉर्थ इंडिया कहा जाता है? बोलता है कौन सा चर्च है जिसको चर्च ऑफ नॉर्थ इंडिया कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, एसपीजी चर्च। किसको कहा जाता है? एसपीजी चर्च को चर्च ऑफ नॉर्थ इंडिया कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है इनमें से कौन सा विश्वविद्यालय निजी विश्वविद्यालय नहीं है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों विनोद बिहारी महतो विश्वविद्यालय जो है वो निजी विद्यालय नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है झारखंड में विश्वविद्यालय स्तर की संस्थाएं एवं उसका स्थापना वर्ष को सही मिलान करें। तो सही मिलान करने बोला जा रहा है दोस्तों। तो देखिए Indian school of mines Dhanbad, इसका स्थापना जो है वो 1926 ईस्वी में हुआ था। दूसरा है Birla institute of technology Mesra, इसका जो है दोस्तों इसका हो गया आपका 1955। इसके बाद हिंदी विद्यापीठ देवघर, हिंदी विद्यापीठ देवघर, इसका आपका हो गया 1929। और केंद्रीय विश्वविद्यालय ब्राम्बे रांची, इसका हो गया 2009। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा? Option A. Next question है, मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना की शुरुआत कहाँ से की गई थी? बोलता है मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना की शुरुआत कहाँ से की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए रांची से। कहाँ से की गई थी? सॉरी, कहाँ से की गई थी? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रांची स्थित हरमू मैदान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड मुख्यमंत्री सुकन्या योजना का निम्न में से किस स्थान से शुभारंभ किया गया था? तो कहाँ से शुभारंभ किया गया था दोस्तों मुख्यमंत्री सुकन्या योजना का? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चाईबासा। कहाँ हो जाएगा? चाईबासा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है झारखंड पत्रकार पेंशन योजना 2019 के तहत पेंशन उन्हीं पत्रकार को मिलेगा जो राज्य में खाली स्थान के बाद सेवानिवृत्त हुए हैं और अंठावन या साठ साल के बाद संस्थान में सेवानिवृत्त हुए हैं। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक जनवरी 2015। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो अपना गांव अपना राज दूर भगाओ विदेशी राज का नारा किसने दिया था? अपना गांव अपना राज दूर भगाओ विदेशी राज का नारा किसने दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों रघुनाथ महतो। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी रघुनाथ महतो ने ये नारा दिया था, अपना गांव अपना राज दूर भगाओ विदेशी राज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा नारायण सिंह निम्न में से किसके सैनिकों के हाथों मारे गए? मतलब गंगा नारायण सिंह कौन से सैनिकों के हाथों मारे गए? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं है। ये मारा गया था उस सैनिक का नाम क्या है? तो उस सैनिक का नाम दोस्तों ठाकुर चेतन सिंह के सैनिकों के द्वारा मारा गया था। किसके द्वारा मारा गया था? ठाकुर चेतन सिंह के सैनिकों को द्वारा। कब मारा गया था? 7 फरवरी 1833 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में स्वदेशी आंदोलन को आरंभ करने वाले अग्रणी व्यक्ति कौन थे जिन्होंने विधवाओं एवं निराश्रित महिलाओं के लिए अबला आश्रम की स्थापना की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, नागरमल मोदी। कौन था? नागरमल मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो झारखंड का सबसे पूर्वी जिला जो है वो कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option B, Pakur. Next question है, तो है कि नवपाषाण कालीन पत्थर एवं काले रंग का मृदभांड निम्न में से किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, बानाघाट। क्या हो जाएगा? Banaghat, option A. Next question है, माल <clears throat> मालूदा जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है? मालूदा जलप्रपात झारखंड के किस जिले में स्थित है दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चतरा। कहाँ पे है? चतरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल के कार्यकाल के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा सत्य, कौन सा कथन सत्य है दोस्तों? देखते हैं। इसका आंसर हो जाएगा राज्यपाल का कार्यकाल सामान्यतः 5 वर्ष का होता है, ये भी सही है। राष्ट्रपति राज्यपाल को किसी भी समय पदमुक्त कर सकता है, ये भी सही है। ऑप्शन सी, राज्यपाल स्वयं भी चाहे तो राष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र देकर अपना पद छोड़ता, ये भी सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड <clears throat> सॉरी बोलता है छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के किस धारा में चराई, वन उपज लेने आदि के अधिकारों एवं तत्संबंधी भुगतान के संबंध में कतिपय उपबंधों का लागू होना परिभाषित किया गया? कौन सा धारा में किया गया है दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, धारा 100 का। क्या होगा? धारा 100 का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य वन विस्तार में राष्ट्रीय औसत से लगभग कितना अधिक है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए आठ प्रतिशत। कितना अधिक है? आठ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में पर्यावरण के संरक्षण हेतु बंजर भूमि का चुनाव किया गया है, जहां वन विकास निगम द्वारा तैयार प्रस्ताव के अनुसार व्यावसायिक महत्व के किस वृक्ष के उत्पादन पर बल दिया गया है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए शीतल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S A P C C S A P C C दो हज़ार चौदह के अनुसार झारखंड का कौन सा जिला राज्य का सर्वाधिक संवेदनशील जिला है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सरायकेला खरसावां। ऑप्शन ए हो जाएगा सरायकेला खरसावां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र एवं राज्यों में बाढ़ नियंत्रण बोर्ड का गठन कब किया गया? बाढ़ नियंत्रण बोर्ड का गठन कब किया गया दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन योजना 2016 किस आपदा न्यूनीकरण सम्मेलन पर आधारित है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी सेदाई 2015। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो 1880 के दशक से किस कोलफील्ड लिमिटेड में लगी आग आज भी आसपास के पर्यावरणीय प्रदूषण का कारण बन रही है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी झरिया, जो कि कहाँ पे है? धनबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य आपदा प्रबंधन जे एस डी एम ए का गठन कब किया गया? तो जे एस डी एम ए का गठन कब किया गया दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2010 ईस्वी में। कब किया गया था? 2010 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने झारखंड के किस गांव को आदर्श गांव बनाने की घोषणा की है? केंद्र सरकार ने झारखंड के किस गांव को आदर्श गांव बनाने की घोषणा की है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी टकरा गांव। कौन सा गांव? टकरा गांव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में किस भाषा की मोबाइल रेडियो की शुरुआत की गई है? मोबाइल रेडियो की कौन सी भाषा का शुरुआत की गई है दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा असुर का। किसका? ऑप्शन डी हो जाएगा असुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता में झारखंड के कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? ताकि अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता में झारखंड के कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, पांच खिलाड़ियों को चयन किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आम बजट 2020-21 में धोती लुंगी एवं साड़ी योजना के तहत कितने परिवारों को अनुदानित दर पर वितरित किए जाने का प्रस्ताव है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी सत्तावन लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता हाल ही में रिलीज हुई झारखंड में निर्मित फिल्म फुलमनिया किस भाषा में रिलीज की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नागपुरी भाषा में रिलीज की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ethno medicine doctors association of India की ओर से होड़ोपैथी को लेकर अभियान चलाया जाएगा, होड़ोपैथी का संबंध है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए जनजातीय चिकित्सा पद्धति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में पहली बार दृष्टिबाधित उपायुक्त कौन नियुक्त किए गए हैं? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी राजेश सिंह। कौन है? राजेश सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया योजना के तहत वन स्टेट वन गेम के अंतर्गत झारखंड राज्य को किस खेल को निखारने की जिम्मेवारी मिली है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तीरंदाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ऑप्शन बी हो जाएगा 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में पहली बार आयोजित हो रही आईपीएल की तर्ज पर झारखंड प्रीमियर लीग प्रतियोगिता 2020 में कुल कितने टीमें होंगी? 2020 में कितने टीमें होंगी दोस्तों, कितने टीमें थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी छः टीमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में गैसीय ऊर्जा के केंद्र की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो गैसीय ऊर्जा केंद्र की स्थापना कहाँ की जाएगी दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी झरिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़क दुर्घटना में मृत्यु के मामले में झारखंड कितने स्थान पर रहा है? सड़क दुर्घटना में मृत्यु के मामले में झारखंड कितने स्थान पर रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी सत्रहवें स्थान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोंड की सामाजिक व्यवस्था के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बोलता है ये लोग स्थानांतरित कृषि करते हैं जिसे दीपा या व्यवहार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड विधानसभा निम्न में से किस प्रकार की है? तो झारखंड विधानसभा किस प्रकार की है दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक सदनीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या और उनकी सेवा की शर्तों के निर्धारण का अधिकार निम्न में से किसको है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राज्यपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मतलब कितने आबादी पर ग्राम कचहरी के लिए एक प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य का प्रावधान है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए 500। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड भूदान आज्ञा अधिनियम 1950 के अंतर्गत भूमि दानों को किस धारा द्वारा संपुष्ट नहीं किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी 12। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू अर्जन अधिनियम 2013 में अंतर्गत सामाजिक प्रभाव मूल्यांकन के लिए राज्य सरकार ने किसे अधिकृत किया है? इसका आंसर हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तु के रूप में लगान न्यायालय द्वारा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ग्रहण योग्य नहीं होगा। बोलते वस्तु के रूप में लगान न्यायालय द्वारा क्या होगा? ग्रहण योग्य नहीं होगा। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रैयत उस भूमि का जो उसके जोत पड़ती है। रैयत उस भूमि का जो उसके जोत पड़ती है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों किसी भी रीति से जो स्थानीय प्रचलन या रीति रिवाज से अधिकृत है। और बी है किसी स्थानीय प्रचलन या रीति रिवाज के अनपेक्ष किसी रीति से जो भूमि के मूल्य विशेष रूप से नष्ट ना करे या फिर जिससे वह भूमि जोतने कोड़ने का अयोग्य ना हो जाए उपयोग कर सकता है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उपरोक्त दोनों, ए और बी दोनों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ताकि खाली स्थान की सहमति से जोत का विभाजन या उसके लगान का वितरण होगा। तो किसके सहमति से जोत का विभाजन या उसके लगान होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, भूस्वामी, ग्राम प्रधान और मूल रैयत तीनों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलता है न्यास पर कृषि के लिए या स्थायी रूप से डाक द्वारा ग्राम प्रधान, मूल रैयत या भूस्वामी जैसी दशा हो और खाली स्थान को सूचना देकर अपना जोत अस्थायी रूप से न्यास पर जोतने के लिए संथाल परगना के किसी रैयत को दे सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, अनुमंडल पदाधिकारी। क्या होगा? अनुमंडल पदाधिकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रक्रिया के संबंध में नियमों को बनाने का राज्य सरकार का अधिकार उपबंधित है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों धारा चौवन। कितना होगा? धारा चौवन, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है ताकि नागफेनी का राजभवन झारखंड के किस जिला में स्थित है? नागफेनी का राजभवन झारखंड के किस जिला में स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option C, Gumla. Next question है, नागपुरी किस भाषा परिवार के अंतर्गत आती है? बोलता है कि नागपुरी जो है वो किस भाषा परिवार के अंतर्गत आती है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, भरोपिया। क्या हो जाएगा? भरोपिया, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवीण कर्मकार का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र से है? मतलब प्रवीण कर्मकार का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र से है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, चित्रकार से है। किससे है? चित्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है और सेशन का अंतिम क्वेश्चन है, बोलता है झारखंड से संबंध रखने वाले नरेंद्र सिंह किस खेल के प्रशिक्षक हैं? किस खेल के प्रशिक्षक हैं दोस्तों? हॉकी का है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। तो आज का सेशन दोस्तों यहीं पे समाप्त होता है। हमारा सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल में जितने भी नए लोग होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट लेके, नेक्स्ट Practice Set लेके। तब तक के लिए धन्यवाद। सेट थ्री अभी हम करा चुके हैं, इसके बाद हम लोग सेट फोर लेके आएंगे पेपर वन और टू दोनों का। Thank you, धन्यवाद।